आज हम आपके लेकर आए हैं chemical kinetics चैप्टर के बेस्ट PYQs सभी टॉपिक से। तो चलिए शुरू करते हैं। NEET 2024 के लिए ये पहला क्वेश्चन है, आपके असर्शन में दिया हुआ है a reaction can have zero activation energy. तो ये दोस्तों गलत स्टेटमेंट है, किसी भी रिएक्शन की दोस्तों जीरो एक्टिवेशन एनर्जी नहीं हो सकती है। सो ए इज़ फॉल्स है बट आर इज़ ट्रू, क्योंकि दोस्तों आर में कहा गया है कि जो minimum extra amount of energy है जो रिएक्टेंट एब्जॉर्ब करे थ्रेशोल्ड एनर्जी तक पहुंचने के लिए, उसको हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। तो ये दोस्तों सही स्टेटमेंट है। तो ए तो फॉल्स है लेकिन आर ट्रू है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है for a certain reaction the rate is equal to K A square B when the initial concentration of A is tripled, keeping the concentration of B constant, the initial rate would be. तो दोस्तों यहाँ पर के ए स्क्वायर बी ये आपका फॉर्मूला है। अगर आप बी को दोस्तों कांस्टेंट कर देंगे तो हम इसको अभी के लिए यहाँ से हटा सकते हैं, इसको ट्रिपल करेंगे तो उसका स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, increase by a factor of nine. आगे बढ़ते हैं, correct option for the rate law that corresponds to overall first order. तो दोस्तों फर्स्ट ऑर्डर में जो पूरी पावर है उसका सम आना चाहिए वन, तो यहाँ पर minus one by two plus three by two, ये आपका आ जाएगा टू बाई टू यानी कि वन। डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें इसमें तो टू आ रहा है, इसमें भी टू आ रहा है, इसमें दोस्तों फाइव बाई टू आ रहा है, इसीलिए डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, three A gives two B, NEET two thousand twenty three का ये क्वेश्चन है। Average rate of appearance of B gives delta B by delta T. आपको बताना है correct relation between average rate of appearance of B, यानी कि ये और average rate of difference disappearance of A का आपको रिलेशन बताना है। तो दोस्तों ये ऐसा क्वेश्चन है जिसको आपको बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आना चाहिए, ये आपका बहुत स्कोरिंग चैप्टर है। तो दोस्तों आप यहाँ पर लिख सकते हैं minus D A by D T या फिर delta B by delta T, इसको आप माइनस वन बाई थ्री कर देंगे क्योंकि स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट आपका नीचे आ जाएगा, is equal to half D B by D T. D B को आप डेल्टा बी लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे इंस्टेंटेनियस लिख रहा हूँ, उसी को आप एवरेज भी बना सकते हैं। टू को आप वहाँ ले जाएंगे तो minus two by three D A by D T is equal to D B by D T, तो ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Minus two by three delta A by delta T, C option आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, NEET 2023 का ये क्वेश्चन है। इसमें दोस्तों आपको कुछ ग्राफ दिया हुआ है, इसमें बताना है एक्स वाई और एक्स, तो ये कांस्टेंट टेम्परेचर टी पे हो रहा है। तो दोस्तों आप डी ऑप्शन को देखो, zero order Y equal to rate and X equal to concentration, तो ये दोस्तों सही बात है कि जो दोस्तों जीरो ऑर्डर की अगर आप बात करें तो R is equal to A की पावर जीरो, अगर ए गिव्स प्रोडक्ट आपका रिएक्शन है, तो इसमें क्या है रेट जो है वो कांस्टेंट है क्योंकि वो डिपेंड नहीं कर रहा है ए की कंसनट्रेशन पे। और दोस्तों फर्स्ट ऑर्डर के लिए Y equal to T half and X equal to concentration. T half दोस्तों क्या होता है फर्स्ट ऑर्डर के लिए, वो हो, होता है दोस्तों एल एन टू या फिर point six nine three by K, यानी कि ये भी दोस्तों कांस्टेंट होता है, तो ये भी कंसनट्रेशन के साथ साथ कांस्टेंट है, तो इसका भी ग्राफ वैसा ही आएगा कंसनट्रेशन के साथ, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, NEET 2022 का ये क्वेश्चन है दोस्तों।
आपको दिया हुआ है for a first order reaction A gives products, initial concentration of A is point one which become becomes point zero zero one after five minutes, rate constant for the reaction in minute inverse is. तो दोस्तों इसमें आपको फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स का इस्तेमाल करते हुए टाइम निकालना है। तो दोस्तों फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स में आपने टाइम का फॉर्मूला पढ़ा होगा, time is equal to two point three zero three by K log base ten A naught by A in पूरे की कंसनट्रेशन। तो आप यहाँ से के का फॉर्मूला बना सकते हैं two point three zero three by T log base ten A naught by A. तो दोस्तों अब आप यहाँ पर वैल्यू रखिए two point three zero three by five log base ten A naught by A. तो दोस्तों ए नॉट यानी यानी कि इनिशियल कंसनट्रेशन वो आपको पॉइंट वन मोलर दी हुई है और यहाँ पर दी है point zero zero one molar. तो इनिशियल आपको बहुत ध्यान से रखना है टेन की पावर माइनस वन और ये टेन की पावर माइनस थ्री। तो, तो, तो दोस्तों ये ऊपर जाके टेन की पावर प्लस टू हो जाएगा और two point three zero three by five, तो ये दोस्तों प्लस टू हो जाएगा तो टू यहाँ पे बाहर आ जाएगा, log base two log ten to the base ten आपका हो जाएगा वन। तो इसके बाद दोस्तों जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आएगा point nine two one two, आप, आप कैलकुलेट कर सकते हैं, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दोस्तों NEET 2022 का, the half life of a first order reaction is two thousand years, if the concentration after eight thousand years is point zero two molar then the initial concentration was point one six molar, point three two molar, point zero eight molar या फिर पॉइंट जीरो फोर मोलर। तो, तो, तो दोस्तों एक बहुत ही अच्छा फॉर्मूला हो, होता है हाफ लाइफ निकालने का। तो दोस्तों हाफ लाइफ क्या होती है, इसमें दोस्तों आपको एक रिलेशन ध्यान में रखना है कि जो ए है, कंसनट्रेशन ए है, वो दोस्तों आपका हो-, होता है ए नॉट अपॉन टू की पावर एन। तो ये आपका एक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए हाफ लाइफ का फॉर्मूला होता है, जहाँ पर दोस्तों एन जो है वो आपका नंबर ऑफ हा-, हाफ लाइफ होता है। इसमें आप रिलेशन पा सकते हैं कितनी हाफ लाइफ के बाद कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है टी हाफ आपका कितना है, टू थाउजेंड ईयर दिया हुआ है और आपको एट थाउजेंड ईयर के बाद निकालना है। तो आप एन निकाल सकते हैं, eight thousand by two thousand कितनी हाफ लाइफ हो गई, तो ये आपका आ जाएगा दोस्तों फोर। तो A is equal to A naught by two की पावर फोर। तो ए नॉट यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों ए इंटू टू की पावर एन टू की पावर फोर। तो दोस्तों आपको ए दिया हुआ है कि बाद में कितना बचा है point zero two into two की पावर फोर, तो ये point sixteen point one six हो जाएगा, तो पॉइंट थ्री टू आपके इनिशियल कंसनट्रेशन बनकर आ जाएगी। तो बी ऑप्शन आप, आपका करेक्ट हो, हो जाएगा। एक और तरीका है आप के निकालें उसके बाद करें, लेकिन, लेकिन वो दोस्तों बहुत लेंदी मेथड है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपको बताना है the plot of log K log base E K versus one by T for the following reaction two N two O five give four N O two plus O two gives a straight line with slope of line equal to minus one into ten की power four kelvin. The activation energy for the reaction in joule per mole is. तो दोस्तों अगर आप लॉग बेस ई के या फिर एल एन के का आप जब आप ग्राफ बनाते हैं वन बाई टी के साथ तो वो ऐसा स्ट्रेट लाइन बनकर आता है। और यहाँ पर जो दोस्तों स्लोप होता है वो स्लोप दोस्तों आपके इक्वल होता है ई ए बाई आर के, तो उसी को आप इक्वेट कर सकते हैं इसके स्कोप के साथ माइनस टेन की पावर फोर के साथ। तो आप जब ई को ई ए को रखेंगे यहाँ पर दोस्तों minus E A by R होता है क्योंकि ये नेगेटिव स्लोप है, तो माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा आर इंटू टेन की पावर फोर, तो ये eight point three into ten की पावर फोर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, for a chemical reaction four A plus three B gives six C plus nine D, the rate of formation of C is six into ten की power minus two mole per litre second and the rate of appearance of A is four into ten की power minus two mole per litre second. The rate of reaction and the amount of A amount of B consumed in interval of ten seconds respectively will be. तो दोस्तों ये आपका रिएक्शन है four A plus three B gives six C plus nine D. और दोस्तों आपको rate of formation of C दिया हुआ है, यानी कि आपको delta C by delta T दिया हुआ है, वो दोस्तों आपका है सिक्स इंटू टेन की power minus two mole second. तो दोस्तों आप रेट ऑफ रिएक्शन निकालना चाहते हैं तो आप इसको ये कर दीजिए one by six into delta C by delta T, क्योंकि इसका स्टोकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट आपको नीचे लिखना होता है। तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, टेन की पावर माइनस टू आ जाएगा। तो ये दोस्तों इस, इसमें भी है, इसमें भी है, तो हमें आगे का भी निकालना पड़ेगा। Amount of B consumed in interval of ten seconds. तो दोस्तों अब आपको निकालना है डेल्टा बी। तो दोस्तों आप यहाँ से आप लिख सकते हैं one by three delta B by delta T is equal to rate of reaction हमने निकाल लिया टेन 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 की पावर माइनस टू आया है। और दोस्तों यहाँ पर आपको टाइम भी दे दिया कि आपको टेन सेकेंड्स में निकालना है, टेन की power minus two into three into ten. तो दोस्तों यह आ जाएगा थ्री इंटू टेन की पावर माइनस वन, या फिर इसी को आप लिख सकते हैं थर्टी इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो ये दोस्तों आपका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, थर्टी इंटू टेन की पावर माइनस टू वाला और वन इंटू टेन की पावर माइनस टू वाला। तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, for a reaction A gives B, enthalpy of reaction in minus four point two kilo joule per mole and enthalpy of activation in nine point six kilo joule per mole, the correct potential energy profile for the reaction is. तो दोस्तों इसमें दिया हुआ है डेल्टा एच ऑफ रिएक्शन जो है वो आपके minus four point two kilo joule per mole. तो दोस्तों ये क्या है, ये नेगेटिव है, मतलब दोस्तों आपने फिजिकल केमिस्ट्री में पढ़ा होगा एक्सोथर्मिक ये रिएक्शन है, मतलब जो दोस्तों एनर्जी है रिएक्टेंट की वो दोस्तों एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट से ज़्यादा है क्यों, क्योंकि कुछ हीट निकल रही है। तो दोस्तों यहाँ पर एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट जो है वो एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट से कम है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो बराबर ही है, इसमें ज़्यादा है और इसमें भी ज़्यादा है, तो इसमें डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि एक्सोथर्मिक है, जो प्रोडक्ट की एनर्जी है वो कम है रिएक्टेंट से। अगला क्वेश्चन दोस्तों NEET 2020 का, the rate constant for the first order reaction is four point six zero six into ten की power minus three second inverse, the time rate required to reduce two gram of the reactant to point two gram is. तो दोस्तों ऐसा ही क्वेश्चन हमने अभी किया था, time is equal to two point three zero three by K log base ten A naught by A. यहाँ पर दोस्तों आपको टाइम ही निकालना है, तो अब आप यहाँ पर लिख सकते हैं के की वैल्यू डाल दीजिए, तो के की वैल्यू यहाँ पर क्या दी हुई है four point six into ten की पावर माइनस थ्री, तो फोर पॉइंट सिक्स जीरो सिक्स, तो ये ऊपर जाके टेन की पावर थ्री हो जाएगा into log base ten A naught by A. तो दोस्तों ए नॉट आपको ध्यान से रखना है, ए नॉट है टू और, और ए है आपका पॉइंट टू, तो ये आ, आपका का कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा, तो log base ten to the base ten आपका हो जाएगा वन, तो one by two into thousand यानी कि फाइव हंड्रेड सेकेंड्स ये आपका आंसर आ जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है NEET 2020 का, an increase in concentration of the reactant leads to change in heat of reaction, threshold frequency, collision frequency या फिर एक्टिवेशन एनर्जी। तो इसका सही आंसर हो, हो जाएगा दोस्तों कॉलिजन फ्रीक्वेंसी। अगर आप दोस्तों बहुत सारे मॉलिक्यूल्स रख देंगे तो वो साथ में उन, उनकी कोलाइड करने की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है और प्रॉपर ओरिएंटेशन में वो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से कोलाइड कर पाएंगे, तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the half life for a zero order reaction having point zero two molar initial concentration of reactant is hundred, the rate constant for the is. तो दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि जो हाफ लाइफ होती है ज़ीरो ऑर्डर की, टी हाफ दोस्तों ज़ीरो ऑर्डर की होती है दोस्तों ए नॉट बाई टू के। तो दोस्तों आपको क्या निकालना है, के निकालना है, तो के को दोस्तों आप लिख सकते हैं A naught by two T. आप ऐसे पहले इक्वेशन बना लिया करें, फिर उसके बाद ए, ए नॉट आपको दिया हुआ है point zero two into two into दोस्तों आपको, आपको टाइम कितने दिया हुआ हंड्रेड सेकेंड, हंड्रेड सेकेंड। तो यहाँ पर दोस्तों ये आपका हंड्रेड आ जाएगा, तो ये टेन की पावर फोर ऊपर जाके टेन की पावर माइनस फोर हो जाएगा, तो ये वन इंटू टेन की पावर माइनस फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, for, for a reaction activation energy E A equal to zero and the rate constant at two hundred kelvin is one point six into ten की power six second, the rate constant at four hundred kelvin will be given that a gas, gas constant is equal to R. तो दोस्तों आपको ये दोस्तों रिलेशन ध्यान में रखना है, log base ten K two by K one is equal to minus E A by R T two minus T one by T one T two. तो दोस्तों ये आपका यहाँ पर आपको दिया हुआ है ई ए जो है वो दोस्तों वो ज़ीरो है, मतलब log base ten K two by K one आप, आप, आपका क्या है, ज़ीरो है, मतलब दोस्तों के टू जो है वो के वन के इक्वल है। तो के वन कितना है दोस्तों वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर सिक्स, तो के टू भी हो जाएगा उतना ही, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों ऐसे ही और PYQs आप आगे की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। और दोस्तों आप हमें कम्युनिटी पोस्ट में आना मत भूलिएगा, उसमें हम डेली एम सी क्यूज़ अपलोड करते रहते हैं। Keep learning, thanks for watching.